हेलो एंड वेलकम दिस इस अभी नियर्ण गंगवाल वेलकमिंग और टूदेश टॉपिक इस मैनेजमेंट एस साइंस आर्ट एंड प्रॉफेशन यह सबसे इंपोर्टन टॉपिक है तुमारे बॉड परस्पेक्टिव से इसलिए यह टॉपिक को एक्दम अच्छे से कंसेप्ट चुली देखेंगे तो सबसे पहले देखेंगे management as science, फिर देखेंगे management as art and फिर देखेंगे management as profession तो सबसे पहले देखते हैं कि management as science, see management as science मतलब किया कि क्या management science है के नहीं वो कैसे चेक करेंगे sir कि management science है के नहीं, see science की जो भी characteristics है वो characteristics को हम compare करेंगे management के साथ अगर यही सारी characteristics science की applicable होगी management को तो हम बोल सकते कि हाँ management science है वरना नहीं बोल सकते simple as that तो सबसे पहरे characteristics हम compare करते है management के साथ so the first characteristics of science is that science is systematic and specialized knowledge knowledge तो है लेकिन कैसा knowledge है? systematic है और कैसा specialized knowledge specialized तो है कि हम एक फिर्ट पकड़ी science की और उसमें हमने knowledge gain किया, समत्य systematic knowledge, systematic knowledge मतलब क्या? systematic knowledge मतलब कि आपने परम ज्यान नहीं हो रात और रात आपने एकदम अच्छे से उसको study किया है system से, कैसे study किया? simple science को हमने पहले 10th standard में थे फिर हमने उसको 11th science में हमारे पास option था तो हमने 11th science लिया था फिर हमने 12th science opt किया था, फिर हमने BAC करी, फिर हमने MAC करा तो यह क्या हुआ? यह हमने systematically science की knowledge को gain किया तो क्या management में भी ऐसा होता है? यह बिल्कुल होता है 10th के बाद हमारे पास option था, तो हमने क्या लिया? 11th commerce लिया, फिर हमने 12th commerce में आए फिर हमने BBA किया, फिर हमने MBA किया, तो यह क्या हुआ? यह भी systematic knowledge हुआ तो हम बोल सकते कि हाँ management भी science के जैसे systematic and specialized knowledge है तो चलो, पहली characteristics को applicable हो गए management को, second characteristics देखते है science की क्या है? cause-effect relationship, cause-effect relationship मतलब क्या? कि अगर एक चीज होगी, अगर एक event होगी, तो वो event के effect में दूसरी event होगी मतलब अगर यह होगा, तो यह होगा, तो यह दोनों की relation क्या हुए? cause-effect relationship मतलब अगर एक चीज होई, एक event होई, तो उसके result से B event भी होगी just for example से science में ऐसा होता है, कि अगर मैं water की बात करो तो water को अगर मैंने heat किया, यह एक event होगी, water को मैंने heat किया तो क्या होगा, water क्या बन जाएगा, vapor बन जाएगा yes, तो यह एक event हुई, यह क्या हुआ, उसका cause हुआ, उसकी reason हुई और यह क्या हुआ, उसका result, यानि कि उसकी effect हुई, तो यह कैसा relation हुआ? cause-effect relationship, तो क्या management में भी ऐसा cause-effect relationship देखने को मिलता है? जी, विल्कुल देखता है, कैसे? supposedly, मुझे अपने employees को motivate करना है तो यहाँ पर cause-effect है, कैसे? कि मैं उनको bonus देदू, financial incentive देदू, तो वो क्या हो जाएंगे? motivate हो जाएंगे तो यह क्या हुआ? cause हुआ, जैसे पानी को गरम किया, तो वो vapor बन गया ऐसे ही, अपने employees को मैंने bonus दिया तो वो क्या हो गए? motivate हो गए, तो यह क्या हुआ? effect तो हमने देखा, कि दोनों characteristics, जो science की थी, वो management को applicable हो गई next देखते है, science की characteristics में क्या बोला है? universally accepted principle, मतलब science principle तो है लेकिन कैसे principle से science के? that they are universally acceptable कि आप India में हो, America में हो, Australia में हो, कहीं पे भी चले जाओ, यह principles आप applicable होंगे कैसे? just for example, best example अगर ले, gravitation force simple, अगर मैंने एक apple लिया और apple को मैंने उचाला, या पत्थर लिया, पत्थर को मैंने उचाला तो वो नीचे ही आएगा, because of gravitation force तो यह चाहे मैं इंडिया में करूँ, यह experiment चाहे मैं अमेरिका में करूँ, कहीं पे भी कर दूँ, पूरे अर्थ में, यह applicable होगा तो यह science का principle, लेकिन कैसा principle है? universally acceptable principle, तो क्या management में ऐसा कोई principle होगा? जिविलुकुल है, see, management में भी कुछ fundamental principle है अब यह fundamental principles जो है, हम देखें के detail में सारे chapter number 2 में लेकिन अभी एक समझते हैं, खाले example के लिए मैं बता दूँ, आपको एक principle management का है unity of command क्या principle? unity of command, क्या होता है unity of command में? हमारी जो organizing structure है अपने business में जो यह structure होती है यह structure में principle बोला है कि एक senior है, यह दोनों उसके junior यह senior, यह दोनों इसके junior यह senior, यह दोनों इसके junior अब unity of command क्या बोलता है? कि अगर एक person काम कर रहा है तो इसके उपर सिर्फ एक ही senior होगा जो उसको order देगा या जो उसको command देगा मतलब क्या? यह person को order देने वाला खाली यही होगा क्यों सर ऐसा? क्योंकि देखो, अगर यह person को दो लोग order देंगे तो यह person confused हो जाएगा कि मैं किसका काम करूँ? इसका करूँ कि इसका करूँ? अगर दो senior रख दिये है, तो फिर यह confused हो जाएगा कि मैं इसका काम करो इसका करो और दोनों में से किसी का काम नहीं होगा और conflict होगी इसलिए हमने एक principle बनाया क्या unity of command तो ये unity of command मतलब क्या कि सर एक person एक employee होता है उसके उपर सिर्फ एक ही senior होना चाहिए जो उसको command देगा मतलब कि हमने यहाँ पे सारे command को integrate कर दिया तो ये क्या हुआ unity of command तो ये unity of command खाली इंडिया में applicable है नहीं सरी तो आप कहीं भी चले जब applicable होगा तो एक ऐसा principle हुआ universally accepted principle के जहाँ जहाँ इंसान आएगे जहाँ जहाँ टीम आएगी वहाँ वहाँ मैं unity of command को implement कर सकता हूँ next अगर बात करें तो science में क्या principle है test of time test of time मतलब क्या कि science के जो भी principle है science के जो भी principle है उसको मैं कभी भी experiment करूँ चाहे 5000 साल पहले करूँ चाहे आज करूँ या आज से 5000 साल बात करूँ वो experiment same result देंगे तो इसको बोलेंगे test of time just for example मैं hydrogen के 2 atom ले लू और उसके साथ oxygen का 1 atom add करूँ तो फिर मुझे क्या मिलेगा H2O that is क्या मिलेगा मुझे water मिलेगा अब यह कोई आज का principle तो है नहीं यह क्या हुआ it stands on test of time मतलब कि इसको मैं आज करू आज से 100 साल पहले किया होता या आज से 100 साल बात करूँगा कोई फरक नहीं पड़ेगा तो क्या ऐसे ही principles अपने management में है जी बिल्कुल unity of command भी मैं आज से 5-10 साल पहले करता तो भी applicable था और आज से 100 साल बात भी applicable होगा तो जी बिल्कुल unity of command जैसे जो fundamental principle है they stand on test of time तो यह चारो प्रिंसिपल हमने देखे first is systematic and specialized knowledge second is cost-effective relationship third is universally accepted principle fourth is test of time यह सारे चारो चार प्रिंसिपल जो science के है वो सारे applicable होंगे management में अब फिक्त देखते है कि science के जो भी principles है वो बने कैसे तो हमें देखना होगा कि वो कैसे है logically proven है कैसे है logically proven मतलब क्या कि वो ऐसे ही तुक्के बाजी से नहीं आये उसको आपने experiment किया फिर आपने observation निकाले फिर आपने कोई conclusion निकाला कोई तुक्के बाजी या किसी का opinion नहीं है just for example अभी मैं बोलू कि earth जो है वो flat है तो फिर आप मेरी बाद मानोगे या फिर क्या इसको में scientific principle बोलूँगा अगर मुझे इसको scientific principle बनाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा इसको logically prove करना पड़ेगा कि sir ठीक है चलो आपकी बाद मान भी ले कि earth flat है लेकिन आप उसको logically prove करके बताओ experiment करो, observe करो, conclusion निकालो लेकिन आप उसको logically prove करके बताओ तब भी वो scientific principle बनेगा तो क्या management में भी ऐसे चीज़ है कि सारे principle को हमने logically prove किया जी बिल्कुल यह जो principles है fundamental principle वो सारे logically proven होते है लेकिन इसके साथ साथ बहुत सारे management में ऐसे principle भी है कि जो logically proven नहीं है जो किसके बेस पे चलते है assumption के बेस पे चलते है तो इसका मतलब कि सर यह जो characteristics आपने बताओ फिफ्थ वाली यह 100% applicable नहीं होती यह कैसी applicable है it is partially applicable तो यह फिफ्थ वाली जो characteristics science की है वो partially applicable देखो मैं conclusion में यह बोलता हूँ that management is not pure science क्या बोला management is not pure science क्यों ऐसा देखो simple management deals with human beings management किसके साथ deal करेगा human being के साथ और human being का behavior कैसा होता है unpredictable उसकी quality क्या है कि वो predict नहीं हो सकता हम कभी predict नहीं कर सकते हम यह करेंगे तो human being यह करेगा हमें तो management में क्या करना है किसको manage करना है human being को तो human being का तो behavior unpredictable है तो फिर यह सारी चीज़े 100% कभी applicable नहीं होगी यह applicable तो होगी मैंने बताया ऐसे लेकिन कोई भी चीज 100% applicable नहीं है just for example पहली चीज़ तो applicable है चलो systematic and specialized knowledge है लेकिन second cause effect relationship मैंने बताया ऐसे कि आगर आप किसी को motivate करना होता आप उसको bonus दे दो motivate हो जाएगा लेकिन सर सामने person को आने वो भी तो देखना पड़ेगा क्यों? क्योंकि मानों कि मुझे Bill Gates को motivate करना है और मैं उसको बोलू क्योंकि मैं आपको 10,000 रुपे एक्स्ट्रा बोनस दूँगा आप motivate हो जाओ तो क्या Bill Gates motivate होंगी? बिलकुल नहीं सर यहां से हमें क्या मालूम पड़ा कि 100% यह चीज़ applicable नहीं कर सकते यह चीज़ generally applicable है लेकिन सामने depend करेगा कि person कौन है उसके हिसाब से उसका behavior होगा और behavior के उपर depend होता है अपना management ऐसे universally acceptable principle तो हाँ fundamental जो principles है management के वो universally acceptable तो है लेकिन इसमें भी condition क्या कि सर डिपेंड करता है सामने वाला behavior कैसा करे वरना यह सारे principles applicable नहीं होंगे test of time again human behavior change हो जाएगा तो test of time पे stand ना भी करे last last तो हमने पहले देखा था कि partial है तो फिर यहां पे हम क्या बोलेंगे के management is not pure science तो फिर सर इसको क्या बोल सकते है अगर यह pure science नहीं है तो जी बिलकुल इसको हम बोल सकते है के it is social science या फिर हम इसको बोल सकते है के it is behavioral science या फिर इसको बोल सकते है कि it is flexible science या बोल सकते है soft science लेकिन it is not pure science चलो, अब next देखते है कि management as art see art very simple art क्या होता है, art में आपको चाहिए theoretical knowledge, सबसे वेले क्या चाहिए theoretical knowledge, just for example से मैं बात करू sketching की मुझे करके sketch बनाना हो, तो मुझे sketch की basic knowledge चाहिए कि बाई, सर जो कोई होता है उसमें आपको grid बनानी रहेगी बराबर उसमें से आपको यहाँ पे eyes बनानी होगी यहाँ पे आपको mouth बनाना होगा और colors की knowledge चाहिए मुझे, तो यह क्या हुआ this is basic theoretical knowledge लेकिन theoretical knowledge के साथ साथ मुझे क्या चाहिए उसको अगर मुझे implement करना हो तो personal skill और expertise चाहिए मतलब क्या personal skill मतलब उसमें मुझे दिखानी पड़ेगी creativity या बोल सकते हो intelligence तो मेरी यहाँ पे skill भी काम आएगी theoretical knowledge तो सब के बास होगा, कि grid कैसे बनाए colors की knowledge यह सारी knowledge अब के बास है लेकिन फिर भी उसको implement करने के लिए मुझे क्या चाहिए creativity अगर creativity नहीं होगी तो फिर आप sketch बना नहीं सकते या कोई भी art नहीं कर सकते just for example से मैं यहाँ पे एक table के उपर एक apple को रखतू और दो person, दो artist है उनको बोलू कि आप दोनों इसका sketch बनाओ तो आपको लगता है कि क्या दोनों का sketch same होगा बिल्कुल नहीं सर क्यों दोनों के बास theoretical knowledge तो same है, दोनों के बास color की knowledge तो same है, दोनों के बास instrument भी same होगे, tools भी same होगे लेकिन फिर भी दोनों की painting अलग अलग बनेगी, reason being सर दोनों उसको implement करते वर्क, अपनी अपनी personal skill और अपनी expertise बताएंगे दोनों अपनी creativity बताएंगे same चीज management के साथ भी है कैसे, अगर मैं एक ही company लूँ, एक ही company अगर दो अलग अलग person को manage करने के लिए दे दूँ एक ही company को अगर अलग अलग person manage करेंगे तो दोनों के management में फरक आएगा कैसे, क्योंकि sir basic knowledge तो दोनों के बाद same है लेकिन वो knowledge को जब आपको implement करना है, तो फिर आपको अपनी creativity, personal skill और expectation बिखाना पड़ेगा am I clear? तो हाँ, यहाँ पे तो management is an art पहले हमने क्या देखा, management is not pure science, यहाँ पे क्या देखा management is art, अब बात करते है profession की, सबसे पहले समझते कि profession होता क्या है see, profession बतला कि आप कोई एक specific field पकड़ लो जैसे कि आपने doctorate पकड़ ली जैसे कि आपने वकीलार, lawyer बराबर teaching, तो यह क्या हुआ specific field है, अब यह specific field में, आप क्या करो specialized knowledge ले लो, specialized knowledge मतलब एकड़म in-depth knowledge ले, अब यह in-depth knowledge आएगी कैसे, सर मैं college में जाओंगा, वहाँ से मैंने degree ले ली और वो degree के साथ साथ मैंने अपनी skill develop कर ली, फिर मैंने क्या किया, उसकी practice चालू कर दी, तो फिर मैंने क्या कमाना चालू किया, fees, तो यह क्या हुआ, profession, just for example, से lawyer, lawyer क्या करेगा, lawyer यही करेगा, सबसे पहले वो degree लेगा, law college से, फिर उसने अपनी skill develop करी, advocacy की और फिर वो सब के पास से, fees लेगा, simple, एक specific field हमने पकड ले, वो specific field में हमने specialized knowledge लिया, वो specialized knowledge लिने के बाद हमने fees collect की, तो specialized knowledge कैसे मिलेगा, सब degree से, और उसके साथ सथ क्या होनी चाहिए, skill होनी चाहिए, am I clear, next देखे, तो कोई भी profession हो, वो profession का, एक होता है professional association, professional association मतलब क्या, कि वो एक organization होता है, professionals का कि जो वो सब के लिए, moral code of conduct और uniform जैसी बाते जो होती है वो decide करते है, just for example से, lawyer, तो उनका uniform होता है, fix decide किया, उनके association ले, कि उनको black color का blazer और black color का code और whatever पहनना होते है, doctor, white color का पहनेंगे code, तो moral code of conduct, moral code of conduct मतलब क्या, कि rules and regulations जो के decide करेंगे, professional association yes, तो क्या ये सारी चीज़े management में देखी जाती है समझते है क्या management अगर आपको करना हो तो कोई degree चाहिए, जी विल्कुल आपने कौन से degree लिए, MBA लिए, देखेने मुझे एक बात बताओ कि क्या ये MBA की degree management के लिए compulsory है, बिल्कुल नहीं, क्यों, क्योंकि अगर आपके बास ये degree नहीं है, फिर भी आप management तो करी सकते हैं अपने business का हाँ, अगर आपको कोई बड़ी company का management करना हो, तो फिर ये degree compulsory बनेगी मतलब क्या, कि ये degree है तो सही, लेकिन it is not very compulsory थी, लेकिन फिर भी हम बोल सकते हैं कि ये चीज़ अभी आने लगी management में, कि अभी degree सब लोग लेते हैं, फिर skill भी develop करते हैं, और फिर fees चार्ज करते हैं तो ये चीज़ अभी आने लगी, पहले नहीं थी, लेकिन अब आने लगी, फिर देखते professional association, क्या management में कोई professional association है कि जो सब के लिए moral code of conduct ये rules and regulations या फिर uniform decide करेगा, जी बिल्कुल नहीं कोई professional association नहीं है और कोई uniform भी नहीं है, लेकिन ये future में आ सकता है, क्योंकि अगर MP की degree आ गई, और अगर ये composite देरे दे बंद रहा है, तो फिर ये चीज भी future में आ सकती है, मतलब हम बोल सकते है, कि management is not pure profession, but it is developing profession, कि अभी आया है, और देरे देरे develop हो रहा है, ये future में develop हो कि एकदब पक्का profession बन जाएगा, जैसे teaching है, जैसे lawyer है, जैसे doctor है लेकिन आज हम नहीं बोल सकते कि management is pure profession, तो I hope is not pure science, pure art or pure profession, but it is a very beautiful blend of three of them, कि हम तीनों चीज को mix करके management बढ़ते हैं, okay, I hope everything is clear, अगर आप लोगो कोई भी doubt हो, तो आपको पता है, आप मुझे WhatsApp कॉल कर सकते हो, अभी के लिए आप ये चैनल सब्स्राइब कर लो, लाइक कर दो, thank you, thank you so much